Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आपके घर में भोपला खाना नहीं पसंद करते हैं तो आज आप हमारे तरीके से बनाकर देखिए, सभी उंगलियाँ चाट चाट कर खाएँगे और यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी लगता है। एक बार अपने घर में आप ज़रूर एक बार बनाकर ट्राई करिएगा, सभी को पसंद आएगा ये। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। इधर मैं ले ली हूँ ग्रीन चिली एक और लहसुन पाँच से छः कलियाँ उसके, और इधर मैं ले ली हूँ भोपला और आलू, दोनों मिक्स करके मैं बनाऊँगी। दोनों मिक्स करके बनाने से बहुत ही टेस्टी हमारी सब्ज़ी बनेगी, इसलिए मैं दोनों ली हूँ। और इधर मैं ले ली हूँ सरसों का तेल, और इसमें तड़का लगाते हैं राई से और जीरा और पाँच छः छः कड़ी पत्ते। इसमें ले ली हूँ बारीक लंबे साइज़ का मैंने गार्लिक काट लिया था और साथ ही में हरी मिर्च। सबको तड़कने देते हैं दो मिनट। अब मैं इसमें ऐड करती हूँ जो आलू और भोपले थे, साथ ही में एक ही साथ डाल देते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आप दोनों मिक्स करके बनाएँगे तो, आलू और भोपला को। अब मैं इसको ढक देती हूँ पाँच मिनट के लिए, इसको भून लेते हैं। अब पाँच मिनट हो चुके हैं, अब इसको अब इसमें हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। इसमें अब थोड़ा सा मैं मसाला मैं ऐड करूँगी, सब्जी मसाले, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। लाल मिर्च पाउडर, सभी को मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दे रही हूँ, मसाला ताकि जलेगा नहीं। अच्छे से मिक्स करके मैं ढक देती हूँ इसको पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच मिनट हो चुके हैं, अब इसको देख लेते हैं एक बार फिर से चला के। अभी हमारी सब्ज़ी कच्ची है, अभी मैं फिर से इसको ढक देती हूँ। अब हमारी सब्ज़ी बन कर के तैयार है, आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी बनी है। ऊपर से मैं गार्निश कर दे रही हूँ धनिया, धनिया को भी मिक्स कर लेते हैं। I hope कि आपको मेरी रेसिपी आज की अच्छी लगी हो। इस तरीके से अपने घर में आप बनाइए, सभी को पसंद आएंगे। जो लोग खाना नहीं पसंद करते हैं भोपले की सब्ज़ी, उन लोग को पसंद आएगा। अगर हमारी आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और हाँ, ज़रूर से सभी को शेयर करिएगा। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इसी तरीके से। बाय।